ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। ये वीडियो मनोकामना पूर्ति के लिए है। बहुत लोग परेशान रहते हैं धन, संपदा, व्यापार, नौकरी, या फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं भैया हमारी कोई इज्जत ही नहीं करता है। तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको बताऊंगा। बस कुछ भी नहीं करना है, थोड़ी सी हल्दी लेनी होगी, छोटा सा उपाय करिएगा और आपकी जो भी विशेष होंगी सारी इच्छाएँ पूरी ज़रूर होंगी। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ कि इस पूरी वीडियो में मनोकामना पूर्ति बीमारी के लिए हम लोग चार बहुत ही प्यारे से उपाय की बात करेंगे जो कि आपको करने चाहिए। ठीक है, चलो सबसे पहले हम लोग उपाय की बात करते हैं जो हल्दी के डिब्बे वाला उपाय है। कहोगे भैया इससे बेनिफिट क्या है, फ़ायदा क्या है? देखो, इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा है, वो है बीमारी। आज के टाइम पे लोग क्या सोचते हैं कि हमारे पास पैसे भले ही थोड़े कम हो, लेकिन हमारा पूरा परिवार खुश रहे, हमारा पूरा परिवार निरोगी रहे, उसको कोई बीमारी ना हो। मानते हो आप लोग इस बात को? देखो क्या करना, स्क्रीन पर आपको हल्दी की गांठ दिख रही है, दिख रही ना? इसी तरीके से किसी भी किराना स्टोर पर जाओगे हल्दी की गांठ आसानी से मिल जाएगी। मात्र 7 छोटी छोटी हल्दी की गांठ लेना। कितनी? मात्र 7 हल्दी की गांठ लेना। साथ ही साथ आपको लेना होगा बेलपत्र। बेलपत्र कितनी लोगे? बेलपत्र भी आपको लेनी होगी 7 बेलपत्र, जो कहीं से कटे फिटे भी ना हो, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी बेलपत्र हो। ठीक है, ले लिया। इन दोनों चीज़ों को लेके पहुंच जाओगे कहाँ पे? बेल पेड़ के नीचे। इस उपाय को करने की कोई तिथि निर्धारित नहीं है, कोई समय निर्धारित नहीं है, किसी भी दिन किसी भी वक्त इस उपाय को कर सकते हैं। ठीक है, पहुंच गए। पहुंचने के बाद वहीं बेल पेड़ की जड़ में जो आपने 7 बेलपत्र लिया है, उन 7 के सातों बेलपत्र को यहीं पे नीचे लगाएंगे। कितनी बेलपत्र? 7 की सातों बेलपत्र को बेल पेड़ की जड़ में आप रख देना। जैसे मैंने यहाँ पर देखो रख दिया, मतलब रख क्या दिया, ऐसे बना दिया। ठीक है, आप भी ऐसे रख देना। रखने के बाद जो हल्दी है ना, 7 हल्दी आपके पास है, है ना, 7 हल्दी, उन 7 हल्दियों को एक एक करके यहीं बेल के पत्तों पे रखना होगा। किसका नाम लिखना होगा? माता कात्यायनी। किसका नाम? माता कात्यायनी का नाम लेके भगवान शिव, दोनों लोगों का नाम लेना है। फिर से बोल रहा हूँ, नाम यहाँ पे लिख करके आ रहा है, नोट कर लो। माता कात्यायनी का नाम लेना और भगवान शंकर, इन दोनों लोगों का नाम लेके एक एक हल्दी की गांठ इसी बेलपत्र के ऊपर रख देना। ठीक है, रख दिया। रखने के बाद जो भी वहाँ पर बैठ करके पूजन करनी हो कर लेना। हाथ जोड़ करके प्रार्थना करना, भगवान हमारे घर में ये व्यक्ति है बहुत बीमार रहता है, या फिर हमारे घर में लोग बहुत बीमार पड़ते हैं, आप हमारी इस बीमारी को, आप हमारे घर की इस समस्या को दूर कर दें। नाम याद रखना, फिर से बोल रहा हूँ, गलती मत करना। माता कात्यायनी का नाम लेना है और भगवान शंकर, इन दोनों का नाम लेके सभी बेलपत्र पर एक एक हल्दी के टुकड़ों को, मतलब जो गांठ है उसको रख देना। ठीक है, रखने के बाद क्या करेंगे, इन 7 के 7 हल्दी के टुकड़ों को उठा लेंगे, मतलब अपने पास रख लेंगे। रखने के बाद ये जो 7 के सातों बेलपत्र यहाँ पर आपने रखी हुई है, इसको एक साथ उठा लेंगे, मतलब एक एक करके उठा करके इकट्ठा कर लेंगे और यहीं बेल पेड़ की जड़ में उन सभी 7 के सातों बेलपत्र को रख देंगे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए। ठीक है, हल्दी की गांठ वहाँ पे छोड़नी नहीं है, हल्दी की गांठ आप अपने हाथ में लेकर के आप अपने घर चले जाना। ठीक है, बात आई समझ में?
और कोई सा भी एक डिब्बा लेना और उस डिब्बे में आप उन 7 की 7 हल्दी की गांठ को रख देना, ठीक है। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है उसी हल्दी की गांठ को पीसना और जो भी चीज़ आप बना रहे हो, मान लो कि दाल बना रहे हो, सब्जी बना रहे हो, तो उस व्यक्ति के लिए, मतलब पूरा परिवार खा सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि सिर्फ जो बीमार है वही खाएगा, नहीं, सभी लोग खा सकते हैं। लेकिन आप अगर खाना बना रहे हैं अपने घर में, 7 हल्दी के जो टुकड़े हैं उसको पीस करके और आप उसको खाने में इस्तेमाल करें। जितने भी लोग उस हल्दी के टुकड़ों को खाएंगे वो व्यक्ति कभी बीमार नहीं पड़ेगा, और अगर वो व्यक्ति बीमार है तो धीरे धीरे करके उसकी बीमारियां ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएंगी। बिल्कुल नया सा उपाय है, अचानक से गुरुजी की कथा में मुझे मिला तो मुझे लगा आप सबको ज़रूर बताना चाहिए ना इससे। तो ये बहुत ही प्यारा सा उपाय था बीमारी के लिए, तो ज़रूर करिएगा, ठीक है। जब 7 टुकड़े ख़त्म हो जाए हल्दी के तो फिर से इस उपाय को कर लें और फिर 7 टुकड़े हल्दी के ले आएँ, है ना। बात आई समझ में? चलो पहले उपाय की हमने बात कर ली जो कि आपकी बीमारी को ख़त्म करने के लिए थी। इसी वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि होगी मनोकामना पूर्ति के लिए। बहुत ही आसान सा है। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा बेलपत्र, दिख रहा है ना? कितनी बेलपत्र लोगे? 5 बेलपत्र लेना, गिन करके, कटी फिटी हुई कहीं से ना हो, ठीक है। बेलपत्र ले लिया, साथ ही साथ लेना होगा इस तरीके से 2 लोटा। अब 2 लोटा चाहे एक तांबे का ले लो, एक स्टील ले लो, दोनों तांबे का ले लो, दोनों स्टील ले लो, कहने का मेरा मतलब है कोई सा भी 2 पात्र ले लेना जिसमें आप जल भर सकते हो, ठीक है। उन दोनों पात्रों में जल आप अपने घर से भरना, ठीक है। भर लिया, भर करके इन दोनों चीज़ों को लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास। इस उपाय को घर पे भी कर सकते हैं, मंदिर में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। पहुंच गए, पहुंचने के बाद ये जो भगवान शंकर का ये जो शिवलिंग है, इनके ऊपर जो 5 की पांचों बेलपत्र है, एक एक करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करेंगे, ठीक है। समर्पित कर दिया। अब आप अपने दोनों हाथों में, लेफ्ट हैंड में भी और राइट हैंड, दाएं हाथ बाएं हाथ, दोनों हाथों में एक एक कलश को पकड़ेंगे और एक साथ जल की धार अपनी मनोकामना कहते हुए इन 5 के पांचों बेलपत्र के ऊपर गिराएंगे, बिल्कुल धीरे धीरे स्लो मोशन में। जो भी आपके विश है, जो भी आपकी मनोकामना है, जल चढ़ाते टाइम एक साथ, एक चीज़ का ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि बारी बारी चढ़ाओ, जल की धार दोनों को एक साथ गिराना, अपनी विश अपनी मनोकामना कह देना। महादेव इससे बहुत खुश होते हैं और आपकी जो भी विशेष होंगी पूरी ज़रूर करेंगे, ठीक है। चलो, 2 उपाय की हमने बात की, बहुत ज़्यादा आसान थे, आपको पता होगा। पहला उपाय तो थोड़ा सा बड़ा था लेकिन समझने वाली थी और बहुत ज़्यादा वो इफेक्टिव उपाय था, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग तीसरे उपाय की तरफ। और ये तीसरा उपाय भी है आपके घर में अगर बीमारी बहुत ज़्यादा है ना, उसके लिए कैसे करना है। लेकिन उससे पहले वीडियो को कर दो लाइक, और जो भी लोग मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, है ना। देखो स्क्रीन पर आपको दूर्वा दिख रही है, दिख रही है ना दूर्वा? कितनी दूर्वा लोगे? जितनी आपकी इच्छा हो, मान मन हो 10 ले लो, मन हो 15 ले लो, मन हो 20 ले लो, 25 ले लो, जितनी आपकी इच्छा हो, ठीक है। मैं मान के चलता हूँ कि आपने 10 दूर्वा लिया, ठीक है। उस 10 दूर्वा के साथ साथ लेना होगा तांबे का लोटा, भरना इसमें जल अपने घर से, ठीक है। भर लिया, इसको लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास, ठीक। हमें पता है, आप सबको पता है कि महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग पे विराजमान है, ठीक है। एक बहुत ही उनकी प्यारी सी पुत्री है जिनका नाम है माता अशोक सुंदरी। उनका स्थान ये होता है जहाँ पे मैं रेड कलर से पेंट कर रहा हूँ, ठीक है। आप क्या करेंगे, जो दूर्वा लाए हैं डंडी होनी चाहिए आपको जलाधारी की तरफ और पत्ती का भाग होना चाहिए महादेव की तरफ। यहीं पे माता अशोक सुंदरी के स्थान पे कुंदकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना। किसके नाम से? कुंदकेश्वर महादेव। उसके बाद फेस रखना उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन, और कुंदकेश्वर महादेव के नाम से ही जल के जो भी जल आप अपने घर से लेके आए हो पूरा का पूरा महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना। नाम याद रखना कुंदकेश्वर महादेव, ठीक है। इतना करने के बाद महादेव के सामने हाथ जोड़ना, उनसे प्रार्थना करना, महादेव हमारे घर में ये बीमारियां हैं या फिर हमारे शरीर में बीमारियां हैं, आप इस दूर्वा को औषधि बना दें जिससे हमारी जो भी बीमारियां हैं दूर हो जाएं। जो जितनी भी दूर्वा चढ़ाई है, 10, 12, 15, 20, 25 जितनी भी चढ़ाई है उसको उठा करके आप अपने घर चले जाना। कहाँ जाओगे? घर। अगले दिन से जब भी आप सुबह सो करके उठें, ब्रश वगैरह करने के बाद एक दूर्वा निकालें, कुंदकेश्वर महादेव के नाम से चबा चबा करके खा लें और पानी पी लें। जो जितनी भी दूर्वा ली है उतने दिन उपाय को करके देखिएगा, दूर्वा खत्म हो जाए फिर से उपाय को करिएगा, कंटिन्यू करिएगा, आपकी जो भी बीमारियां होंगी धीरे धीरे करके ख़त्म ज़रूर होंगी। बस नाम याद रखना महादेव का, कुंदकेश्वर महादेव, ठीक है। चलो, तीन उपाय की हमने बात यहाँ पर कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी और सबसे आसान उपाय की। आसान क्यों है? क्योंकि ये उपाय है आपको धतूरे से करना है। इसके फ़ायदे क्या हैं? फ़ायदे हैं लड़ाई, है ना। कोई व्यक्ति है बहुत क्रोधी है, बहुत गुस्सा करता है, मतलब ऐसा है कि कुछ भी बोल दो तो हमेशा गुस्से में ही रहता है, ठीक है। क्या करना, इस तरीके से लेना होगा मात्र एक धतूरा, बहुत ज़्यादा नहीं लेना, धतूरा मात्र एक लेना, हरा वाला। इसको लेकर के साथ ही साथ लेना तांबे का लोटा और इस तांबे के लोटे में भरना जल, है ना। जो नाम बताऊंगा वो नाम बहुत ध्यान से सुनिएगा, लिख करके भी आएगा नाम तो आप नोट कर सकते हैं। जो धतूरा होगा महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना, जो डंडी का भाग होना चाहिए माता अशोक सुंदरी की तरफ, और जो कांटे का भाग होगा वो होगा आपकी तरफ, क्योंकि आप खड़े किधर हैं, फेस आपका है उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक है। देखो नॉर्थ डायरेक्शन का मतलब ये नहीं कि मैं ऐसे कर रहा हूँ तो मुँह आपका उस तरफ रहेगा, नहीं, मुँह आपका ऐसे रहेगा, जिस तरफ जलाधारी रहती है मुंह हमारा उसी तरफ होता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जलाधारी का जो मुख होता है वो उत्तर दिशा में होता है, ठीक है। तो इसलिए कंफ्यूज मत हुआ करिए। अब देखो जो आपके हाथ में कलश है ना, उस कलश का पूरा का पूरा जल इसी धतूरे के ऊपर हाटकेश्वर महादेव, महादेव का एक बहुत ही प्यारा सा नाम है गुस्से को कंट्रोल करने के लिए, क्या नाम है, हाटकेश्वर महादेव के नाम से उसी धतूरे के ऊपर एक लोटा जल समर्पित कर देंगे।
साथ ही साथ जब जल ख़त्म हो जाए महादेव से प्रार्थना करेंगे, महादेव हमारे घर का ये व्यक्ति है, बहुत गुस्सा करता है, क्रोध करता है, आप इसकी गुस्से को शांत कर दें और बहुत ही प्यार से ये सभी से बातें करें। अपने अकॉर्डिंग अपने हिसाब से महादेव से प्रार्थना कर लेना, ठीक है। तो चार बहुत ही प्यारे से उपाय की हमने बात की, बीमारी, मनोकामना, सारी चीज़ें इसमें आ गई। अपने अकॉर्डिंग जैसी आपकी ज़रूरतें हों उस हिसाब से उपाय को कर लेना। तो कोशिश की अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कर दें। मुझसे फ़ोन में बातें करनी है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, the natural planet 108। नीचे कमेंट में भी कुछ समझ में नहीं आया तो पूछ सकते हैं। और जो भी लोग मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।